नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हम जो है एग्जाम सीरीज में लगे हुए थे। हम लोगों ने इसमें फास्ट ट्रैक रिवीजन सीरीज के तहत जो है इस चैप्टर के बारे में सारी जानकारियां इकट्ठी कर ली हैं इस चैप्टर के बारे में, और उसके बाद में एप्लीकेशन में आपको हमारे एडिशनल कंटेंट मिलते हैं तो आप एप्लीकेशन डाउनलोड करें। लेकिन गतिमान आवेश और चुंबकत्व यानी कि मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म, इससे जुड़े हुए जितने थ्योरी क्वेश्चन से ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिए। आज जो है क्या करने वाले हैं, आज ये जो है PYQ previous year question का जो है पहला वीडियो सीरीज है। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं हम <coughs> उनके बारे में बात करेंगे। तो आइए चालू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है देखते हैं। बायो-सेवर्ट के नियम द्वारा किसी धारावाही वृत्तीय कुंडली के अक्ष पर स्थित किसी बिंदु का चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हेतु व्यंजक व्युत्पन्न कीजिए। कब का क्वेश्चन है? 2020 में। कहाँ मिलेगा भाई? हम लोगों ने <coughs> जो क्वेश्चन है ये ऑलरेडी जो है जब चैप्टर कवर किया हुआ है तब वहां पर डिस्कस किया हुआ है। आपको क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपके पास में लिंक है, जैसे ही उस लिंक को क्लिक करेंगे आपको जो है वो वीडियो मिल जाएगा। लेकिन जाते जाते ये वाला वीडियो भी लाइक कर दीजिए। उसके लिए मैं क्या करता हूँ, चलिए ये है हमारा एक लूप, ये हम लोगों ने एक्स अक्ष पे, भाई एक्स, और ये हो गया हमारा वाई अक्ष और ये हो गया जेड अक्ष। अब यहाँ पर जो है ये वाई अक्ष है, ये जेड अक्ष है, और हमारा जो धारावाही लूप है वो कैसा दिखाई दे रहा है, वो हम लोगों ने कुछ, ये हमारा धारावाही लूप है तो उसको कुछ इस तरीके से रखा हुआ है ताकि वो, वो एक्स वाई अक्ष पे हो। अब इसके केंद्र से होके गुजरने वाली रेखा में हम लोग एक बिंदु ले लेते हैं P, और इस बिंदु P के लिए जो है हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालेंगे। अब चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकाल तो लें, लेकिन उसका तरीका क्या है? बायो-सेवर्ट का नियम हमको क्या कहता है? बायो-सेवर्ट का नियम कहता है dB is equal to I D L sine theta divided by R का वर्ग। अब यहां से जो है हम पहले आर निकाल लेते हैं, तो ये हो गया हमारा आर, और आर की जो है लंबाई आर लंबाई है, तो ये आर लंबाई के लिए जो है हम क्या करेंगे भाई, पाइथागोरस का प्रमेय लगाएंगे, आर का वर्ग बराबर वाई का वर्ग, क्योंकि यहाँ पर ये जो लंबाई है ये वाई है और ये वाली लंबाई है एक्स, तो वाई का वर्ग धन एक्स का वर्ग बराबर आर का वर्ग। ये जानकारी हमको मिल गई। अब यहाँ से जो है जो चुंबकीय क्षेत्र निकलेगा <coughs> वो कैसा निकलेगा। तो यहाँ पर से जो चुंबकीय क्षेत्र निकलेगा, आप देखिए ध्यान से कि हम जो है दाएं हाथ के नियम का उपयोग कर रहे हैं। अगर धारा की दिशा ऐसी है कि जो है, तो यहाँ पर जो है हमको क्या दिखाई देगा, चुंबकीय क्षेत्र इस तरीके से हमको धारा अंदर जाती हुई दिखाई देती है। और इसलिए जो है हम क्या करेंगे कि यहाँ पर जो है बिंदु P के लिए जब हम चुंबकीय क्षेत्र निकालेंगे तो वो इस दिशा में हमको जाता हुआ दिखाई देगा। ये हो गया हमारा डीबी। अब चुंबकीय क्षेत्र अगर इस तरीके से जा रहा है, यहाँ पर अगर हमको एंगल थीटा मिलता है तो यही एंगल जो है हमको यहाँ पर भी मिलेगा और डीपी के डीबी के दो <coughs> अवयव होंगे और वो हो जाएगा, यहाँ देखिए D B cos theta, D B cos theta और यहाँ हो जाएगा डी बी साइन थीटा। हम लोगों ने अभी चुंबकीय क्षेत्र किसके लिए निकाला है, इस बिंदु के लिए जहां पर हमको डीएल आईडीएल जो है करंट एलिमेंट दिखाई देता है। इसी के बजाय यहाँ पर जब हम निकालेंगे, यहाँ का आईडीएल जब देखेंगे तो इसके लिए भी हमको वैसा ही चुंबकीय क्षेत्र निकालना पड़ेगा और उस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा जो है इधर डीबी होने के बजाय इधर डीबी मिलेगा। और इस तरीके से हमको जो है इस डीबी के भी <clears throat> यहाँ पर जो है यहाँ कॉस कंपोनेंट मिलेगा डीबी डीबी कॉस थीटा और यहाँ पर जो है हमको डीबी साइन थीटा दोबारा मिलेगा। तो यहाँ पर ये जो डीबी कॉस कंपोनेंट है वो क्या इसके व्यास पे जो है स्थित दो बिंदुओं पर जो है वर्टिकली अपोजिट बिंदुओं पर जो है एक दूसरे के चुंबकीय क्षेत्र के कॉस कंपोनेंट को खत्म कर दिया जाता है और हमारे पास कुल मिला के डीबी साइन थीटा बचता है। इसके बाद में हम क्या करेंगे, B net B net B net बराबर डी बी साइन थीटा, जितने भी कंपोनेंट हैं उनको जो है हम जोड़ देंगे। अब साइन थीटा की बात की जाए तो यहाँ आपको क्या दिखाई देता है, आप ध्यान से देखें और बताएं। यहाँ पर एक त्रिभुज है और ये त्रिभुज है ए ओ और यहाँ पर पी। तो त्रिभुज ए ओ पी में जो है हमको क्या दिखाई देता है, साइन थीटा, साइन थीटा बराबर लंब बटा आधार और ये हो लंब बटा कर्ण, यानी कि ये हो जाएगा वाई बटा आर। और ये जानकारी हम जो है यहाँ डाल देते हैं। तो यहाँ पर जो है हमको क्या मिला देखिए, यहाँ पर हो जाएगा डी बी, ये होता है I D L sine theta divided by R का वर्ग और यहाँ हो जाएगा mu zero by four pi और ये कुल मिला के जो है बी नेट का मान हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो है हमको क्या दिखाई देता है कि ये जो डी एल है भाई बाकी तो सब जो है क्या है, बाकी सब जो है नियतांक है, और ये साइन थीटा का मान क्या है, तो यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा I D L और साइन थीटा होता है वाई बटा आर, और यहाँ पर हो जाएगा आर का वर्ग और mu zero by four pi बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ से जो है हमको बी का मान निकलता है, बी बराबर mu zero by four pi और यहाँ पर हो जाएगा आई बटा आर की घात तीन, और फिर जो है यहाँ हो जाएगा देखिए डी एल। अच्छा, यहाँ ये जो y है इसको जो है y यहाँ रख लेते हैं। अब यहाँ देखते हैं कि कुल मिला के जो लंबाई होगी तो इस गोले की जो है कुल मिला के परिधि जो है वो इंटीग्रेशन dl में आएगा यहाँ। तो इस तरीके से ये हो जाएगा, ये हो जाएगा mu zero by four pi और यहाँ हो जाएगा आई वाई बटा आर की घात तीन, और यहाँ जो है हमको मिलता है टू पाई वाई, क्योंकि ये परिधि है टू पाई वाई। अब यहाँ देखिए तो ये वाई हो गया, यहाँ देखेंगे तो ये y हो गया और ये पाई वाई हो गया, इन दोनों को मिला के जो है क्षेत्रफल निकल जाता है पाई वाई का वर्ग बराबर ए। और यदि इस गोले में जो है, इस छल्ले में जो है अगर n, n कुल मिला के जो है एन छल्ले हों तो इस प्रकार जो हमको यहाँ पर क्या मिलेगा, हमको यहाँ पर मिलेगा b बराबर, b बराबर mu zero by four pi, mu zero by four pi और उसके बाद में हो जाएगा एन आई और ये क्षेत्रफल हो गया two N I A divided by R की घात तीन। और हम लोगों ने क्या देखा था कि चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण पी एम का मान क्या होता है, पी एम का मान होता है एन आई ए। और इस तरीके से हमको जो है यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता मिलती है B is equal to two P M divided by R का घात तीन, और ये चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक हो गया अक्षीय स्थिति में। तो मुझे उम्मीद है कि अभी भी आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। इससे पहले भी आप लोगों ने देखा था, ये प्रश्न कब का है, 2020 में पूछा गया प्रश्न है, इसलिए महत्वपूर्ण है। इसी तरीके के और भी प्रश्न आपको मिलते रहेंगे, जुड़े रहिए हमारे साथ। और मेरा नाम है अभिनव तुषांशु पांडे।